सू प्रभाद प्यारे बच्चों, मैं आशा करती हूँ, आप सब अपने घरों में सुरक्षित होंगे So dear children, let's see what is the day and day today, आज कौन सा दिन और आज कौन सी दिनाख हैं, देखते हैं आज कौन सा दिन है children, today is Monday, मंदे को हिंदी में बोलते हैं, सोंवार और आज कौन सी दिनाख हैं, देट कौन सी हैं, देट कौन सी हैं, आज कौन सी दिनाख हैं, साथ फरवरी दो हजार बाइस Children in Hindi, today we are going to revise स्वर, आज हम स्वर लिखने का अभ्यास करेंगे children, okay Children, from today we are going to start a revision work children, इसके बाद आपकी pattern work sheets होंगी, उससे पहले हम सभी topics की revision करेंगे children, okay So, आज हम revise कर रहे हैं, स्वर लिखने की, स्वर क्या है, जो आपने आ, आ, ई, ई, हमने लिखने सीखे थे, सबसे पहले, हम सबसे पहले उनको लिखने का अभ्यास करेंगे, practice करेंगे children, okay Children, यह आपकी Hindi की work book है, जिसका नाम है प्रयास, यह हमारी पूरी book finish हो गई है, इसमें सबसे पहले हमने sleeping standing line किया था, उसके बाद हमने स्वर सीखे थे, उसके बाद हमने व्यंजन इतना सीखे थे So children, आज से हम revise करना start करें आपने स्वर, जो आपके page number 20 से start हो रहे थे, ओके, आप साथ साथ में pictures भी देखेंगे, book से आप picture reading करेंगे, and notebook के ओपर हम लिखने का अभ्यास करेंगे children, okay So let's read pictures, pictures को read करते हैं, फिर हम अपनी worksheet लिखेंगे, children take out your page number 20, आप ये reading करेंगे, हिंदी के उसके बाद ही लिखेंगे Dear parents, I request, बच्चों को ये revision करवाएं, जो बच्चे जिन्होंने late join किया था, उनके लिए बहुत helpful रहेगा, जब हम revision कर रहे हैं, तो उनके सारे topics cover हो जाएंगे, जिन्होंने August, September में join किया था school So children, let's start reading, अ से अनार, अ से अमरूद, फिर हमने स्वर सी का आ, आ से आम, आ से आइस्सक्रीं, इसके बाद कौन सा स्वर आता है, children? इक, छोटी इक से इंजन, इक से इमली, इक के बाद आता है, इ से इंट, इ से इ, इक, उसके बाद आता है, children, कौन सा स्वर, उ, ये छोटा उ है, उ से उलू, उ से उपहार, उपहार में स्गिफ्ट, ना उसके बाद हमने सीखा था, बड़ा उ, कौन सा स्वर है ये, उ से उन, उ से उन, हम जब अभी शब्दों के जोड कर रहे हैं, हम स्वरों को भी यूस क करेंगे, उ से उन, उ से उन्ट, ये देखो, दो अक्षर का शब्द है, उन, उन्ट, उके, उसके बाद हमने सीखा, कौन सा स्वर हमने सीखा, रिशी, री, से रिशी, आप देख रहे हैं, चित्र, री से रिशी, उसके बाद हमने सीखा, कौन सा स्वर, ए, ये छोटी ए है, ए से एडी, ए से एक तारा, उके, it's a musical instrument चल्डन, एक तारा, उसके बार देखेंगे, उसके बार हमने सीखा चल्डन, आई, से आइनक, आई से एरावर, आइनक, एरावर, उके, उसके बार हमने सीखा, कौन सा स्वर, छोटा ओ, ओ से ओकली, ओ से ओस, ओस क्या होती है, dew drop, ओकली क्या होती है, जिसमें हम मसाला पीसते हैं, चल्डन, ओकली, ओस, उसके बार चल्डन हमने सीखा, बड़ा आउ, आउसे आउरत, आउसे आउशदी, आउरत, आउशदी, ये तीन अक्षर का शब्द है, आउरत, आउरत, चिल्डन उसके बाद आपने ये अक्टिविटी की थी जिसमें आपको जॉइंग करना था अ से अहां तक और इस बतक के चित्र को कम्प्लीट करना था ओके तो आज हम इन्ही स्वरों को लिखने का प्रियास करें हैं अपनी नोट रूप पे सो चिल्डन लेट स्टार्ट और हिंदी वर्कषीट सो चिल्डन लेट स्टार्ट रॉइटिंग आज हम स्वर लिख रहे हैं अ से अहां हम बोल बोल के लिखेंगे अ, dear children, जो हम swear और vengeance बनाते हैं, वो three blue lines में बनाते हैं आपकी हिंदी की notebook में five lines होती हैं, one, two, three, four and five जो हम swear और vengeance लिखते हैं, वो हम center की three lines में लिखते हैं, okay So let's start writing, पहले आप लिखेंगे अ से अनार, अभी हमने चित्र देखें, आप जल्दी जल्दी लिखेंगे आ, के बाद आता है, इ, से इमली, इ, के बाद आता है, बड़ी इ, से इक बड़ी इ के बाद, इ के बाद हम लिखेंगे, छोटा उ, से उल्लू उसके बाद हम लिखेंगे, बड़ा उ, से उन, उन, चिल्दन उसके बाद लिखेंगे, री से रिशी उके, उसके बाद हम लिखेंगे, ए से एड़ी, छोटी ए है, इसके बाद लिखेंगे, अई से आइनक उसके बाद लिखोगे, छोटा ओ, से ओखली, छोटी ओ के बाद लिखोगे, बड़ा आउ, से आउरत बड़े आउ के बाद लिखोगे, अंक्से अंगूर उपर डॉट लगाएंगे, छोटी सी, बिंदू लगाएंगे, अंक्से अंगूर के बाद लिखोगे आप, अहं, खाली इसके बाद आप टू डॉट्स लगाओगे, छोटी बादी, ओके, सो चिल्डन, बी केरफुल, जो आप आ से आम लिखोगे, यह जो आप स्लिपिंग नैट बनाते हैं, यहां तक फिनिश हो जाएगी, यहां तक लेके नहीं आना है, आ, इसे एक के ओपर ऐसे सी का बनाना है चिल्डन, तभी वो इसे एक बनेगी, ओके, यह उसे उल्लू है, जब आप ऐसे टेल बनाओगे इसके, तभी उसे उंठ बनेगा, ओके, रिसे रिशी, यह छोटी ए है, बड़ी अई बनाने के लिए आपको ऐसे मात्रा लगानी है, और जो आप मात्रा लगाएंगे, वो र एड़ लाइन से उपर नहीं जाएगे, चिल्डन, बी क्यारफूल वेन यह राइटिंग, यह छोटा ओ है, जो आप यह मात्रा लगाते हो, वो दूसरी वाली स्टेंडिंग लाइन पे लगानी है, पहली वाली स्टेंडिंग लाइन पे नहीं लगानी है, बी क्यारफूल, यह हैं बड़ा आओ, बड़ा आओ में आप दो मात्राएं लगाते हैं, और वो सेकिंड वाली स्टेंडिंग लाइन के ओपर ही लगाना है, अंगूर के ओपर छोटी सी एक बिंदी लगती हैं, और अहा में दो छोटी बिंदू लगती हैं, ओके, so dear children, in this way you have to do your revision of अहा, सु New Moi Worksheet, रीड़ और ऍवाइ शोटी बिंदू लगती हैं, और आओ जाूं कर दोटीसमे लगती हैं